जय हिंद दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं September 2022 के पांच बड़ी भर्ती के बारे में, जो कि अलग अलग डिपार्टमेंट के तरफ से आपका रिलीज किया गया है और इन सभी का फॉर्म जो है आपका September 2022 में शुरू होने वाला है। तो इन सभी भर्ती की कंप्लीट जानकारी आपको बताएंगे। अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट है या डिफेंस जॉब की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और आज की इस वीडियो में जानेंगे इन सभी भर्ती की एज लिमिट और इसके अलावा कौन-कौन से पोस्ट पर आपका भर्ती रिलीज किया गया है, इसमें रनिंग कितना होगा, क्वालिफिकेशन क्या रहेगा, सैलरी क्या रहेगा, सिलेक्शन प्रोसेस कैसे होगा, यानी कि कंप्लीट ए टू जेड जानकारी आपको सभी भर्ती का देखने को मिलेगा। तो वीडियो में आप सभी बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे बात करें सबसे फर्स्ट भर्ती के बारे में तो वह है Army Ordance Corps के तरफ से। आप सभी को बता दें Army Ordance Corps के तरफ से तीन हज़ार अड़सठ पदों पर आपकी नई भर्ती का नोटिफिकेशन आ चुका है और पिछले वीडियो में मैंने आप सभी को इस भर्ती की कंप्लीट डिटेल्स बताए थे, लेकिन यहाँ पे आप सभी देख लीजिए इसकी शॉर्ट डिटेल्स जो है इस वीडियो में आपको बताएंगे। तो इसके अंतर्गत जो है आपका टोटल पोस्ट तीन हज़ार अड़सठ रहने वाला है और फायरमैन के अंतर्गत छः सौ छप्पन, इसके अलावा जूनियर ऑफिस असिस्टेंट के अंतर्गत आपका निन्यानवे वैकेंसी देखने को मिलेगा और सबसे ज़्यादा जो पोस्ट है वह ट्रेड्समैन मेट के अंतर्गत आपका रखा गया है, यानी कि तेईस सौ तेरह। तो टोटल की बात करें तो तीन हज़ार अड़सठ जो है आपका टोटल पोस्ट रहेगा। और अगर आप सभी एक डिफेंस एस्पिरेंट है यानी कि डिफेंस जॉब की तैयारी कर रहे हैं तो ये वैकेंसी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि ये भर्ती मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंतर्गत आता है। इसके बाद दोस्तों इसके एज लिमिट की बात करें तो अठारह से पच्चीस आपका जो है फायरमैन एंड ट्रेड्समैन मेट के लिए रहेगा और इसके अलावा अठारह से सत्ताईस जो आपका एज लिमिट है जूनियर ऑफिस असिस्टेंट के लिए रहने वाला है। एस सी एस टी को पाँच बरस और ओ बी सी को तीन बरस जो है एज में रिलैक्सेशन गवर्नमेंट रूल के अनुसार आपको देखने को मिलेगा। इसके बाद क्वालिफिकेशन की बात करें तो फायरमैन के अंतर्गत जो है अगर आप सभी simply tenth pass out tenth pass out है किसी भी बोर्ड से तो आप इसका फॉर्म फिल कर सकते हैं। ट्रेड्समैन मेट की बात करें तो इसमें भी सिंपली अगर आप सभी टेंथ पास आउट है तो इसका भी फॉर्म आप सभी फिल कर सकते हैं। और इसके अलावा जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की जो आपका भर्ती है इसके लिए इसके लिए जो है आपका ट्वेल्थ पास होना आवश्यक है। तो यहाँ पे जो है टेंथ जो है लगभग सभी स्टूडेंट पास ही होते हैं, तो आप सभी जो है इसका फॉर्म आसानी से फिल कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। इसके बाद दोस्तों फायरमैन की बात करें यहाँ पे फिजिकल के बारे में तो फायरमैन पोस्ट के लिए आपका हाइट एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर रखा गया है, ऑल इंडिया एसटी के लिए एक सौ बासठ पॉइंट फाइव सेंटीमीटर और बाकी जितने भी कैंडिडेट हैं उनके लिए एक सौ पैंसठ रहेगा। चेस्ट जो है इक्यासी पॉइंट फाइव सेंटीमीटर और आपको एक्सपेंशन यानी कि फुलाकर जो है पचासी सेंटीमीटर करना होगा। इसके बाद पचास के जी वेट चाहिए। इसके अलावा रनिंग जो है वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर इन छः मिनट यानी कि छः मिनट में आपको वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर का रनिंग कंप्लीट करना होगा। इसके अलावा तिरसठ पॉइंट फाइव के जी का वेट जो है एक सौ तिरासी मीटर डिस्टेंस में जो है छियानवे सेकेंड में आपको लेकर जाना है।
यानी कि एक सौ तिरासी मीटर तक जो है तिरसठ पॉइंट फाइव के जी का वेट जो है छियानवे सेकेंड में आपको कंप्लीट करना है। इसके अलावा 2.5 मीटर का जो है आपका लॉन्ग जंप होगा, दोनों पैर के माध्यम से आपको करना होगा। इसके अलावा climbing 3 metre vertical rope using hand and feet, तो यहाँ पे हाथ और पैर दोनों का यूज करके जो है वर्टिकल रोप में 3 मीटर की आपको चढ़ाई करना होगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे ट्रेड्समैन मेट की जो है आपका भर्ती है, इसकी जो फिजिकल है इसमें आपका जो है रनिंग कंप्लीट होने वाला है 1.5 किलोमीटर का रनिंग आपको 6 मिनट में कंप्लीट करना होगा और 50 केजी का वेट जो है आपको 200 मीटर तक लेकर जाना है 100 सेकेंड में। इसके बाद फीमेल कैंडिडेट की बात करें तो फीमेल के लिए ट्रेड्समैन मेट के अंतर्गत 1.5 किलोमीटर का रनिंग आपको 8 मिनट 26 सेकेंड में कंप्लीट करना है। और इसके अलावा जो है आप सभी को बता दें 50 केजी का वेट जो है 200 मीटर 3 मिनट 45 सेकंड में लेकर जाना है फीमेल के लिए। इसके बाद दोस्तों जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की जो भर्ती है इसमें आपका स्किल टेस्ट होगा जिसमें 35 वर्ड पर मिनट इंग्लिश में टाइपिंग, और अगर आप हिंदी में करना चाहते हैं तो 30 वर्ड पर मिनट, दोनों में से कोई एक आप सभी कर सकते हैं। पे स्केल की बात करें तो अठारह हज़ार से आपका शुरू होगा ट्रेड्समैन मेट के लिए, फायरमैन के लिए उन्नीस हज़ार नौ सौ से और जूनियर ऑफिस असिस्टेंट के लिए उन्नीस हज़ार नौ सौ से जो है आपका शुरू होगा। इसकी सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो सबसे पहले आपका फिजिकल टेस्ट या स्किल टेस्ट होगा। इसके बाद आपका ओ एम आर बेस्ड जो है written exam, document verification, medical test और देन फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगा। तो सबसे पहले आपका फिजिकल टेस्ट इसमें होने वाला है। इसके बाद इसकी सिलेबस की बात करें तो 150 प्रश्न आपका रहेंगे, 150 नंबर का मल्टीपल ऑब्जेक्टिव टाइप का जो है प्रश्न रहेगा और 2 घंटा आपको इसमें समय मिलेंगे। अगर आप सभी टेंथ स्टैंडर्ड भर्ती का फॉर्म फिल करते हैं, जैसे कि फायरमैन हो गया, ट्रेड्समैन मेट हो गया, ये टेंथ लेवल का भर्ती है, तो इसका अगर आप सभी फॉर्म अप्लाई करते हैं तो आपके लिए जो है syllabus general intelligence and reasoning से जो है 25 प्रश्न जनरल, इसके अलावा यहाँ पे जनरल इंग्लिश से जो है 50, न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड से 25, जनरल अवेयरनेस से आपका 50। तो यहाँ पे देख लीजिए ये जो है आपका सिलेबस रहने वाला है और 150 आपका प्रश्न, 150 नंबर का, प्रत्येक प्रश्न एक नंबर का आपका है और 120 मिनट आपको समय मिलेगा। तो जो भी कैंडिडेट फायरमैन या ट्रेड्समैन मेट के लिए फॉर्म अप्लाई करेंगे उनके लिए जो है आपका ये सिलेबस रहेगा टेंथ लेवल की भर्ती के लिए। इसके अलावा अगर आप सभी जूनियर ऑफिस असिस्टेंट जो कि ट्वेल्थ लेवल का भर्ती है इसका फॉर्म अप्लाई करते हैं तो जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग से आपका 25, जनरल अवेयरनेस से 25, जन इसके अलावा इंग्लिश लैंग्वेज से जो है आपका 100 प्रश्न रहेंगे, 150 प्रश्न 150 नंबर का, 120 मिनट आपको समय मिलेगा। तो दोस्तों टेंथ लेवल की भर्ती के लिए ये आपका सिलेबस है और ट्वेल्थ लेवल की भर्ती के लिए ये आपका सिलेबस रहेगा। इसके बाद एप्लीकेशन फ़ी आपका हंड्रेड रुपया और S C S T female को एक भी रुपया नहीं लगेगा। इसका फॉर्म ऑनलाइन मोड से आपको इसके ऑफिशियली साइट पर जाकर अप्लाई करना होगा। ऑल इंडिया के मेल एंड फीमेल दोनों इस कैंडिडेट दोनों कैंडिडेट जो है इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन मोड से। अब यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट सवाल है कि इसकी फॉर्म कब से शुरू होगा, तो दोस्तों इसका फॉर्म सितंबर फर्स्ट वीक तक जो है इसका फुल नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल जाएगा। हालांकि ये एक एक्सपेक्टेड डेट आपको बता रहे हैं, इसका शॉर्ट नोटिस अभी आया है, मैंने आप सभी को पिछले वीडियो में बताए थे। तो इसका फुल नोटिफिकेशन जो है बहुत जल्द आपको देखने को मिलेगा। सितंबर फर्स्ट वीक तक जो है आपकी फुल नोटिफिकेशन आने की संभावना है। अगर सितंबर फर्स्ट वीक में इसका नोटिफिकेशन नहीं आता है तो सेकेंड वीक तक आपका जो है भर्ती आ जाएगा। ये भर्ती जो है सितंबर मंथ में जो है आपका डेफिनेटली आने वाला है। इसके बाद दोस्तों जो सेकेंड नंबर की भर्ती है वह है इंडियन Coast Guard के तरफ से, यानी कि भारतीय तट रक्षा के तरफ से। आप सभी को बता दें इंडियन Coast Guard के तरफ से नाविक जीडी, नाविक डीबी और इसके अलावा यांत्रिक पोस्ट पर आपका नई भर्ती का नोटिफिकेशन आ चुका है और इसका फॉर्म आप सभी देखेंगे 8 सितंबर 2022 से आपका शुरू होने वाला है और जो इसका लास्ट डेट है वह 22 सितंबर 2022 तक आपका रहेगा और इसका फॉर्म ऑनलाइन मोड से आपका अप्लाई होने वाला है। यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं इसके अंतर्गत ऑल इंडिया के मेल कैंडिडेट फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और जो क्वालिफिकेशन है वो आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं। नाविक जो आपका जीडी का भर्ती है इसमें ट्वेल्थ पास होना चाहिए और ट्वेल्थ में फिजिक्स एंड मैथ सब्जेक्ट आपका होना आवश्यक है। इसके बाद दोस्तों जो नाविक यहाँ पे जीडी के अलावा जो डीबी आपका वैकेंसी है डोमेस्टिक ब्रांच का, इसके अंतर्गत जो है सिंपली अगर आप सभी टेंथ पास आउट है किसी भी बोर्ड से ऑल इंडिया के, तो आप इसका फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यांत्रिक की जो आपका वैकेंसी है इसमें टेंथ पास तो होना ही चाहिए और साथ ही साथ आपसे जो है डिप्लोमा जो है इन इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रॉनिक या टेलीकम्युनिकेशन, इन सभी फील्ड में अगर तीन या चार ईयर ड्यूरेशन का है तो आप सभी इसकी फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। तो यांत्रिक के लिए जो है डिप्लोमा आपका मांगा गया है, लेकिन नाविक जीडी और डीबी जो भर्ती है ये टेंथ और ट्वेल्थ लेवल का भर्ती है। इसके बाद दोस्तों आप सभी यहाँ पर देखेंगे इसके अंतर्गत एज लिमिट की बात करें तो अगर आपका डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर देखेंगे एक मई 2001 से लेकर 30 अप्रैल 2005 के बीच अगर आपका डेट ऑफ बर्थ है, यानी कि 18 से 22 वर्ष के बीच है, तो आप इसका फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। सिंपल सा आप सभी देख लीजिए, एक अप्रैल एक मई 2001 से लेकर 30 अप्रैल 2005 के बीच अगर डेट ऑफ बर्थ है तो आप इसका फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। एस सी एस टी को पाँच बरस और O B C non creamy layer को जो है तीन बरस का एज में रिलैक्सेशन गवर्नमेंट रूल के अनुसार आपको देखने को मिलेगा। इसके बाद इसमें टोटल पोस्ट की बात करें तो 300 आपका टोटल वैकेंसी है। इसमें वैकेंसी का डिटेल्स देख लीजिए, जीडी के अंतर्गत 225 है, डीबी के अंतर्गत 40 है। इसके अलावा यांत्रिक के अंतर्गत मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक, तो मैकेनिकल में 16, इलेक्ट्रिकल में 10 और इलेक्ट्रॉनिक में 9 है। तो टोटल जो है 300 आपका ये वैकेंसी रहने वाला है।
सिलेक्शन प्रोसेस की डिटेल्स इसका दिया गया है इसमें, इसके ऊपर मैं ऑलरेडी जो है कंप्लीट डिटेल्स का वीडियो बना चुका हूं, आप सभी को लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। 1.6 किलोमीटर का इसमें रनिंग जो होगा ये रिटन एग्जाम के बाद जब आपका एग्जाम क्वालिफाई हो जाएगा तो उसके बाद आपका पीएफटी होगा, जिसमें 1.6 किलोमीटर का रनिंग 7 मिनट में और 20 उठक बैठक और 10 पुशअप जो है आपसे लिया जाएगा। इसके बाद दोस्तों आप सभी यहाँ पर देखेंगे इसके अंतर्गत जो आपका ये भर्ती है इसमें जितने भी कंप्लीट इसका डिटेल्स है वो आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं कंप्लीट डिटेल्स इसमें दिए गए हैं। इसका एग्जाम कब तक होगा, स्टेज वन का, स्टेज टू का, स्टेज थ्री का, ये आप सभी यहाँ पे देख सकते हैं। इसमें मैंने शॉर्ट में आपको इसकी कंप्लीट जो डिटेल्स है वो बताए हैं। हाइट एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर रहेगा इसमें। तो दोस्तों अगर आप सभी इसकी कंप्लीट डिटेल्स देखना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप सभी जाकर चेक कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे थर्ड नंबर की जो आपका भर्ती है सितंबर मंथ के, वह है DRDO के तरफ से। आप सभी को बता दें डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन के तरफ से September 10 के अंतर्गत काफ़ी सारे पोस्ट पर आपका नई भर्ती का नोटिफिकेशन आ चुका है और इसमें जो आपका टोटल वैकेंसी है 1901 आपका रहने वाला है। और आप सभी को बता दें ये वैकेंसी आपका मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस यानी कि रक्षा मंत्रालय के अंतर्गत आता है। तो ये भी भर्ती आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें आप सभी देखेंगे इसका फॉर्म जो है 23 सितंबर से जो है यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं इसकी फॉर्म जो है 3 सितंबर 2022 से शुरू होगा और जो लास्ट डेट है वह 23 सितंबर 2022 तक रहेगा। यानी कि 3 सितंबर 2022 से आप इसका फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं और 23 सितंबर 2022 इसका लास्ट डेट आपको देखने को मिलेगा। इसके बाद यहाँ पर देखेंगे इसकी जो एग्ज़ाम डेट है वो जो है अभी आपका नहीं बताया गया है, आने वाले समय में आपको पता चल जाएगा। इसके बाद दोस्तों पे स्केल की बात करें इसमें सैलरी की तो 35,400 से आपका शुरू होगा जो कि लेवल सिक्स का रहेगा। इसके अलावा यहाँ पर देख लीजिए वैकेंसी की बात करें तो इसमें काफ़ी सारे जो है आपका भर्ती है। सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट बी के अंतर्गत जो है आप सभी यहाँ पर देखेंगे काफ़ी सारे पोस्ट पर आपको भर्ती देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे काफ़ी सारे पोस्ट पर आपका भर्ती है और उसका क्वालिफिकेशन यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं। कैटेगरी वाइज भर्ती का डिटेल्स, टोटल कौन से कैटेगरी में कौन से पोस्ट के अंतर्गत कितना वैकेंसी है उसका डिटेल्स यहाँ पे दिया गया है। तो दोस्तों इसे जो है आप सभी अपने अकॉर्डिंग जो है चेक कर सकते हैं, क्योंकि मैं अगर सभी पोस्ट की आपको बताएँ तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप सभी जाकर इसे चेक कर लीजिएगा। यहाँ पे काफ़ी सारे भर्ती आपको देखने को मिलेंगे। इसके अलावा जो है आपका टेक्निकल ए के अंतर्गत जो है ग्रुप सी का भर्ती है, जो कि आपका आईटीआई कैंडिडेट के लिए है, यानी कि ऑटोमोबाइल अगर आप फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं तो टेंथ पास होना चाहिए और साथ ही साथ आईटीआई इस ट्रेड में होना आवश्यक है। इसके अलावा यहाँ पर देखेंगे कारपेंटर के लिए टेंथ पास होना चाहिए और साथ ही साथ आईटीआई इस ट्रेड से आपके पास होना चाहिए। कोपा के लिए जो है टेंथ पास होना चाहिए, साथ ही साथ आईटीआई जो है Computer operator and programming assistant यानी कि कोपा ट्रेड में आपके पास होना चाहिए। तो जो कैंडिडेट आईटीआई पास आउट है उनके लिए भी यहाँ पे सभी भर्ती जो है फीटर के लिए, इलेक्ट्रॉनिक के लिए, इलेक्ट्रीशियन के लिए, डीजल मैकेनिक के लिए, सभी कैंडिडेट के लिए यहाँ पे रिलीज किया गया है। तो इसके अंतर्गत टोटल 826 आपका भर्ती है टेक्निकल ए के अंतर्गत। तो दोस्तों जो कैंडिडेट टेंथ पास है और साथ ही साथ आईटीआई किए हैं किसी भी ट्रेड से, तो उनके लिए जो है यहाँ पे काफ़ी सारे भर्ती आपका रिलीज किए गए हैं। और जो कैंडिडेट डिप्लोमा है या बीएससी किए हैं या ग्रेजुएट पास आउट है तो उनके लिए भी यहाँ पे काफ़ी सारे भर्ती है। और इसके अंतर्गत जो है आपका दस सौ पचहत्तर वैकेंसी है, टोटल उन्नीस सौ एक आपका वैकेंसी होगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप सभी देखेंगे इसमें फॉर्म अप्लाई का जो डिटेल्स है वो आपको देखने को मिलेगा। तो इसका फॉर्म जो है DRDO के ऑफिशियली साइट पर जाकर आप सभी अप्लाई कर सकते हैं। और ये फॉर्म जो है 3 सितंबर 2022 से आपका शुरू होगा और 23 सितंबर 2022 तक आपका चलने वाला है। इसके बाद दोस्तों आप सभी यहाँ पर देखेंगे एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो हंड्रेड रुपया आपका एप्लीकेशन फ़ी है। और इसके अलावा जो S C S T candidate है उनको जो है एस सी एस टी और जो फीमेल कैंडिडेट है या एक सर्विसमैन कैंडिडेट है उन्हें एक भी रुपया इसमें नहीं लगेगा। और बाकी जितने भी कैंडिडेट है उन्हें जो है हंड्रेड रुपया आपका लगने वाला है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे एग्जाम सेंटर की बात करें तो उनचालीस जो है एग्जाम सेंटर बनाया गया है। इनमें से कोई भी आप सभी एक एग्जाम सेंटर को जो है चूज कर सकते हैं फॉर्म अप्लाई करते समय। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखेंगे जो आपका सिलेबस है उसका डिटेल्स आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे एस टी ए बी के अंतर्गत जितने भी भर्ती है जो कि ग्रेजुएट और डिप्लोमा पास वाले कैंडिडेट के लिए था उनके अंतर्गत जो है टीयर वन और टीयर टू का सिलेबस यहाँ पे दिया गया है। टीयर वन के अंतर्गत 120 प्रश्न रहेंगे, 120 नंबर का 90 मिनट समय मिलेगा। और टीयर टू के अंतर्गत आपका जो है 100 प्रश्न रहेंगे, 100 नंबर का और 90 मिनट आपको समय मिलेगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो आपका आईटीआई रिलेटेड जितने भी भर्ती था उनके लिए जो देखेंगे टीयर वन के अंतर्गत जो है आपका ये सिलेबस रखा गया है और टीयर टू के अंतर्गत आपका जो है ये रहेगा। तो दोस्तों आप सभी जो है इसकी कंप्लीट डिटेल्स के ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप सभी जाकर कंप्लीट डिटेल्स और सिलेबस की जानकारी देख सकते हैं। तो ये जो है इस भर्ती का नोटिफिकेशन है। अगर आप सभी DRDO में जाना चाहते हैं तो ये वैकेंसी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। 3 सितंबर 2022 से जो है आप सभी इसका फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों जो नेक्स्ट वैकेंसी है वह है फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया यानी कि FCI के तरफ से। और आप सभी को बता दें इसके अंतर्गत 5043 पदों पर आपका टोटल भर्ती रिलीज किया गया है, जिसमें आप सभी यहाँ पर देखेंगे इसमें जोन वाइज जो है आपको भर्ती देखने को मिलेगा। नॉर्थ जोन के अंतर्गत टोटल जो है तेईस सौ अट्ठासी आपका भर्ती है। इसके अलावा साउथ जोन की बात करें तो इसके अंतर्गत आप सभी यहाँ पर देखेंगे नौ सौ नवासी आपका टोटल भर्ती है। इसके अलावा ईस्ट जोन की बात करें तो इसके अंतर्गत सात सौ अड़सठ आपका टोटल वैकेंसी है।
वेस्ट जोन के अंतर्गत आपका 713 भर्ती है। इसके अलावा आप सभी यहाँ पर देखेंगे नॉर्थ ईस्ट जोन के अंतर्गत टोटल एक सौ पचासी आपका भर्ती रिलीज किया गया है। टोटल की बात करें तो 5043 आपका पोस्ट है कैटेगरी थ्री के अंतर्गत। इसमें जेई सिविल इंजीनियरिंग की वैकेंसी है, इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल इंजीनियरिंग की है, स्टेनो ग्रेड टू की है। इसके अलावा असिस्टेंट ग्रेड थ्री के जो जनरल की भर्ती है, अकाउंट की भर्ती है, टेक्निकल की है, डिपोर्ट की है और हिंदी की है। ए जी जो ऑप्शन आप देख रहे हैं इसका मतलब असिस्टेंट ग्रेड होता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी सारे पोस्ट पर जो है आपका भर्ती रिलीज किया गया है। और FCI के बारे में आप सभी को पता होगा, एक लाइन में आपको बताए तो यहाँ पर देख सकते हैं the food security of the nation, यानी कि देश की जो आपका अनाज होता है, यानी कि जो जैसे कि अनाज आप सभी देखे होंगे आपके सिटी में भी जो सरकारी गोदामें होते हैं वह FCI के अंदर ही आता है। तो यहाँ पर देख लीजिए इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। तो इसमें जो आपका क्वालिफिकेशन है, इसमें जो है जेई सिविल इंजीनियरिंग के लिए जो है डिग्री इन सिविल इंजीनियरिंग में होना चाहिए या डिप्लोमा जो है सिविल इंजीनियरिंग में विथ वन ईयर एक्सपीरियंस, या जेई इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल की बात करें तो इसके अंतर्गत डिग्री इन इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग या मैकेनिकल में, या इसके अलावा diploma in electrical engineering and one year experience या diploma in mechanical engineering with one year experience. इसके बाद दोस्तों स्टेनो ग्रेड टू की बात करें तो इसमें जो है ग्रेजुएट अगर आप सभी है किसी भी सब्जेक्ट से तो आप इसका फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ 40 वर्ड पर मिनट इंग्लिश में टाइपिंग और 80 word per minute short hand जो है आपको आना चाहिए। इसके बाद दोस्तों असिस्टेंट ग्रेड थ्री की बात करें तो इसमें भी ग्रेजुएट है तो आप इसका फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और इसके अंतर्गत आप सभी देखेंगे कंप्यूटर का जो यूज है, यानी कि कंप्यूटर चलाना जो है आपको आना चाहिए, यानी कि बेसिक कंप्यूटर का नॉलेज आपके पास होना चाहिए। इसके अलावा असिस्टेंट ग्रेड थ्री अकाउंट की बात करें तो इसमें कॉमर्स आपका बैचलर में मांगा गया है। असिस्टेंट ग्रेड थ्री टेक्निकल की बात करें तो इसमें जो है अगर आप सभी बीएससी एग्रीकल्चर में किए हैं या botany, zoology, biotechnology, biochemistry, microbiology या फूड साइंस, तो आप सभी इसका फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा असिस्टेंट ग्रेड थ्री डिपोर्ट की बात करें तो इसमें जो है ग्रेजुएट होना चाहिए और कंप्यूटर का यूज जो है आपको आना चाहिए, यानी कि कंप्यूटर का बेसिक नॉलेज आपको पता होना चाहिए। असिस्टेंट ग्रेड थ्री की बात करें तो हिंदी से जो है आपका डिग्री होना चाहिए मेन सब्जेक्ट के रूप में। तो दोस्तों ये इसका वैकेंसी है, इसमें किसी एक जोन में किसी एक पोस्ट पर ही आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन मोड से आपको इसका फॉर्म अप्लाई करना होगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखेंगे इसकी सिलेबस जो है यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे कंप्लीट सिलेबस। अगर आप सभी इसकी सिलेबस चेक करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप सभी जाकर चेक कर लीजिएगा, क्योंकि इसके ऊपर मैं ऑलरेडी पहले जो है पिछले वीडियो में आप सभी को बताए थे, तो उस वीडियो को आप सभी देख लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखेंगे इसके अंतर्गत जो है कंप्लीट डिटेल्स जो है भर्ती का आपको देखने को मिल जाएगा। इसका एग्जाम सेंटर जो है अलग अलग स्टेट के अंतर्गत जो है कहाँ कहाँ सेंटर रहेगा उसका भी डिटेल्स आपको इस नोटिफिकेशन में देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं इस भर्ती की फॉर्म अप्लाई के बारे में। तो आप सभी को बता दें इसका फॉर्म आप सभी यहाँ पर देख लीजिए सिक्स सितंबर 2022 से शुरू होगा और लास्ट डेट आपका पाँच अक्टूबर 2022 है। तो पाँच अक्टूबर तक आप सभी इसका फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। सिक्स सितंबर से जो है यानी कि सितंबर मंथ में जो है इसकी फॉर्म आपका शुरू होने वाला है। तो FCI के जो ऑफिशियली साइट है W W dot F C I dot government dot in, इसी वेबसाइट पर अप्लाई जो है ऑनलाइन मोड से आपको अप्लाई करना होगा। तो अगर आपके पास भी इसके लेवल की एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है तो आप इसका फॉर्म अप्लाई कर दीजिएगा। वैकेंसी काफ़ी अच्छा है और इसका जॉब प्रोफाइल भी काफ़ी अच्छा रहता है। इसके बाद दोस्तों जो नेक्स्ट भर्ती है वह है BSF के तरफ से, यानी कि सीमा सुरक्षा बल के तरफ से। और आप सभी को बता दें इसके अंतर्गत टोटल 1635 आपका रखा गया है, यानी कि 1635 आपका टोटल पोस्ट है। और पोस्ट नेम की बात करें तो हेड कांस्टेबल रेडियो मैकेनिक के अंतर्गत नौ सौ बिरासी, हेड कांस्टेबल रेडियो ऑपरेटर के अंतर्गत 330, हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के अंतर्गत 312 और एएसआई स्टेनो के अंतर्गत आपका ग्यारह टोटल जो है वैकेंसी रखा गया है। टोटल मिलाकर जो है 1635 आपका पोस्ट रहने वाला है। इसके बाद एज लिमिट आपका 18 से 25 है, एस सी एस टी को 5 बरस, ओबीसी को 3 बरस का रिलैक्सेशन मिल जाएगा। हेड कांस्टेबल रेडियो मैकेनिक की बात करें तो टेंथ पास होना चाहिए और साथ ही साथ आईटीआई जो है आपके पास होना आवश्यक है जिस ट्रेड के लिए आप फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं, यानी कि इस ट्रेड से रिलेटेड जो है आपके पास आईटीआई होना चाहिए। इसके बाद दोस्तों अगर आप आईटीआई पास आउट नहीं है तो अगर आप सिंपली ट्वेल्थ पास है physics chemistry and math subject के साथ 60% ओवरऑल मार्क्स के साथ, तो भी आप इसका फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा रेडियो ऑपरेटर के अंतर्गत भी अगर टेंथ पास है और आईटीआई किए हैं तो आप इसका फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। या इसके अलावा ट्वेल्थ पास है और साथ ही साथ ट्वेल्थ जो पास है फिजिक्स केमिस्ट्री एंड मैथ के साथ और 60% ओवरऑल आपका होना चाहिए। तो यहाँ पे दो क्वालिफिकेशन है, एक तो टेंथ और साथ ही साथ आईटीआई और एक जो है आपका ट्वेल्थ जो है पीसीएम यानी कि फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ के साथ होना चाहिए। इसके बाद दोस्तों एससीएम की बात करें तो इसमें सिंपली अगर आप ट्वेल्थ पास है तो फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इसमें स्किल टेस्ट के अंतर्गत आपका 35 वर्ड पर मिनट इंग्लिश में और 30 वर्ड पर मिनट हिंदी में टाइपिंग होगा। असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर की बात करें, यहाँ पे stenographer, assistant sub inspector stenographer की जो भर्ती है इसमें भी ten plus two pass out होना चाहिए। अगर आप सभी एस सी एम और ए एस आई के लिए फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं तो सिंपली ट्वेल्थ पास है तो फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी की बात करें तो यहाँ पे लेवल फोर का आपको जो है इसमें सैलरी मिलने वाला है और ए एस आई के अंतर्गत जो है लेवल फाइव का।
इसमें यहाँ पर देख लीजिए जो आपका हेड कांस्टेबल के अंतर्गत जो आपका हाइट है, हेड कांस्टेबल रेडियो मैकेनिक के अंतर्गत और रेडियो ऑपरेटर के अंतर्गत एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर। ऑल इंडिया जो यहाँ पर देखेंगे ऑल इंडिया एसटी के लिए एक सौ बासठ पॉइंट फाइव और जो इन सभी स्टेट से आते हैं उनके लिए एक सौ पैंसठ, फीमेल के लिए एक सौ पचपन और यहाँ पे जो है एक सौ संतावन आपका फीमेल के लिए रहेगा। कुछ स्टेट होते हैं जो कि नॉर्थ ईस्ट में पड़ता है, उन्हें जो है एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर हाइट रहेगा, यानी कि हाइट में उन्हें जो है छूट दिया जाता है। इसके बाद दोस्तों एस सी एम की बात करें तो इसमें एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर और इन सभी स्टेट से अगर आप सभी बिलोंग करते हैं तो एक सौ बासठ पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, फीमेल के लिए एक सौ पचास और यहाँ पे फीमेल के लिए एक सौ पचपन रहेगा। ऑल इंडिया एस टी के लिए एक सौ बासठ पॉइंट फाइव सेंटीमीटर और यहाँ पे फीमेल के लिए एक सौ पचास रहेगा। चेस्ट आपका सतहत्तर, पाँच सेंटीमीटर एक्सपेंशन करके बेरासी आपको करना होगा। एस टी के लिए छिहत्तर से इक्यासी वेट जो है हाइट एंड एज के अकॉर्डिंग आपका मापा जाएगा। सिलेक्शन की बात करें तो सबसे पहले एग्जाम होगा, skill test, physical test, document, medical और फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगा। अप्लीकेशन फ़ी आपका हंड्रेड रुपया है और S C S T female को एक भी रुपया इसमें नहीं लगेगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं फॉर्म अप्लाई की, तो आप सभी को बता दें जो आपका फॉर्म है head constable radio mechanic and radio operator यानी कि आर ओ एंड आर एम का, इसका जो है शुरू हो चुका है 20 अगस्त 2022 से और लास्ट डेट आपका 19 सितंबर 2022 है। तो ये भी सितंबर मंथ तक आपका फॉर्म इसका चलने वाला है 19 सितंबर तक। और जो S C M and A S I का है इसका जो है 6 सितंबर 2022 तक आपका फॉर्म चलेगा। तो जो है अगर आप सभी इसकी फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं तो जल्द से जल्द कर दीजिए, क्योंकि 6 सितंबर ही इसका लास्ट डेट है। आठ अगस्त से जो है इसका फॉर्म शुरू हुआ है और इसका जो है अभी 19 सितंबर 2022 तक चलेगा। तो दोस्तों इसकी नोटिफिकेशन जो है हेड कांस्टेबल की जो नोटिफिकेशन है आपका radio mechanic and radio operator का, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और S C M and A S I का भी नोटिफिकेशन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। अभी तक आपको जितने भी यहाँ पे भर्ती बताए हैं सभी वैकेंसी का अगर आप सभी नोटिफिकेशन डाउनलोड करना चाहते हैं तो ऑनलाइन सरकारी जॉब डॉट कॉम पर आपको विजिट करना है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है और यहाँ से सभी भर्ती का जो है डिटेल्स आप सभी चेक कर सकते हैं। यहाँ पे होम पे आइएगा, उसके बाद लेटेस्ट जॉब के अंतर्गत सभी भर्ती का डिटेल्स आपको देखने को मिल जाएगा, उसका नोटिफिकेशन और कंप्लीट जानकारी। तो I hope आप सभी समझ गए होंगे। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।